जय श्री राम। मैं Dr. Ankit Tyagi, आपका अपना Astrologer, Numerologist, Lalkitab and vastu consultant, आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं आपके सपने यूट्यूब चैनल और Facebook पेज पर। वैवाहिक जीवन में कलह बढ़ाता है guruchandaldosh, इंसान के लिए मुश्किलें खड़ी करता है guruchandaldosh, जिंदगी को तबाह कर देता है guruchandaldosh, स्वास्थ्य में परेशानियां लाता है guruchandaldosh, भाग्य का साथ नहीं मिलने देता guruchandaldosh, पैसे में कमी कराता है guruchandaldosh, घर के सदस्यों के बीच लड़ाई झगड़े कराता है guruchandaldosh. जी हां, एक ऐसा दोष जिसको ज्योतिष में बहुत नकारात्मक माना गया है। हमें जीवन में राह कौन दिखाता है, रास्ता कौन दिखाता है? गुरु। ये तो सभी परिचित है, सब जानते हैं। और जब गुरु के साथ राहु बैठ जाएं, यानी गुरु ही राहु से ग्रसित हो जाएं, ऐसे में guruchandaldosh का निर्माण होता है। और जब हमें रास्ता दिखाने वाले ही गुरु ही ग्रसित हो जाएंगे तो हमारी कुंडली में बाकी ग्रह भी उतना शुभ फल नहीं देंगे जितना उनको देना चाहिए। इसलिए guruchandaldosh बहुत ही नकारात्मक दोषों में से एक दोष माना गया है। अगर कुंडली में राहु बृहस्पति एक साथ है तो ये योग बनता ही बनता है। अगर ये लोग, ये जो योग है ये लगन में हो, पंचम में हो या नवम भाव में हो तो, तो फिर विशेष नकारात्मक होता है। इसका समय पर उपाय अगर न किया जाए तो कुंडली के तमाम शुभ योग भंग हो जाते हैं। जितने और भी शुभ हो गए वो भी खत्म हो जाएंगे, किसी भी शुभ योग का आपको कोई लाभ नहीं मिलेगा। guruchandaldosh का प्रभाव क्या पड़ता है? यह हमारे शुभ गुणों को घटा देता है, नकारात्मक गुणों को बढ़ा देता है। यह योग होने से व्यक्ति का चरित्र कमजोर हो जाता है। इस योग के होने से व्यक्ति को पाचन तंत्र की समस्याएं, लिवर की समस्याएं, गंभीर रोग जैसी संभावनाएं बन जाती हैं, कैंसर का कारण बन जा, बन जाता है कई बार तो ये व्यक्ति धर्म भ्रष्ट हो जाता है, अपयश का सामना करना पड़ता है उसको। अगर किसी महिला की कुंडली में योग हो तो वैवाहिक जीवन नरक बन जाता है उसका। कब काम नहीं करता guruchandaldosh? अगर व्यक्ति का बृहस्पति उच्च राशि में हो तो guruchandaldosh नुकसान नहीं पहुंचा सकता। इसके अलावा अगर राहु गुरु के साथ कोई और ग्रह भी हो, बृहस्पति अस्त हो या वक्री हो, किसी सदगुरु की कृपा हो तो भी guruchandaldosh के जो प्रभाव हैं, नकारात्मक प्रभाव, वो कम हो जाते हैं। इसको समाप्त करने के लिए क्या उपाय करें, कैसे हम इससे छुटकारा पा सकते हैं? हमेशा बड़े बुजुर्गों का सम्मान करना, गले में सोने या पीतल का चौकोर टुकड़ा जरूर धारण करें, पार्क, मंदिर या सड़क पर पीपल के वृक्ष लगवाएं या लगाएं, मांसाहारी भोजन से परहेज करें। guruchandaldosh से छुटकारा पाने के लिए जातक को गुरु और राहु का शांति पाठ करवाना चाहिए। भगवान गणेश जी की नियमित पूजा से भी guruchandaldosh से छुटकारा मिल जाता है।
इस अशुभ योग के दुष्प्रभाव से बचने के लिए सूर्यदेव की उपासना करें और सुबह उन्हें अर्घ जरूर दें। माथे पर पीले चंदन का तिलक धारण करें। विष्णु सहस्त्रनाम स्तोत्र और भगवान विष्णु के मंत्रों का जाप भी गुरु चांडाल दोष के दुष्प्रभावों में कमी करता है। अगर संभव हो तो बृहस्पतिवार के सोलह बृहस्पतिवार व्रत कर लें, भगवान विष्णु के व्रत कर लें, उससे भी गुरु चांडाल दोष के जो नकारात्मक प्रभाव हैं उनमें कमी आती है। ध्यान रखिएगा आप सब लोग भी। फिर मिलेंगे। जय श्री राम।